हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और TECHY SUMIT चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है। सो गाइस, वीडियो का टाइटल देखकर तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज हम किस मोबाइल की यहाँ पर unboxing करने वाले हैं। सो गाइस, आज हम Vivo Y02 mobile की unboxing करने वाले हैं, जो कि अभी वीवो की तरफ से लेटेस्ट रिलीज हुआ है 29 नवंबर 2022 को। तो बहुत ही अच्छा मोबाइल यहाँ पर वीवो ने दिया है इस बार नौ हज़ार रुपये के अंदर। तो गाइज़, मैं बताऊंगा आज इस मोबाइल के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में कि आपको इस बजट के अंदर ये मोबाइल लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो में ज़रूर बने रहे और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, और ये भी ज़रूर बताएं कि आपको और किस किस मोबाइल और गैजेट्स पे आपको वीडियो चाहिए। मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके ज़रूर आऊँगा। तो गाइज़, ये रहा यहाँ पर मोबाइल का बॉक्स, कुछ इस तरीके का यहाँ पर हमें बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पर फ़ोन हमें यहाँ पर मोबाइल के बॉक्स पे छपा हुआ मिल जाता है और यहाँ पर Vivo Y02 की बैजिंग मिल जाती है। फ़ोन के बैक साइड में देखें तो यहाँ पर आपको 5000 थाउजेंड एम एच की बैटरी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है और 6.5 इंचेस की यहाँ पर आपको डिस्प्ले और ऑक्टा कोर प्रोसेसर यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स छोटे से डिस्क्राइब होकर मिल जाते हैं। तो चलिए मोबाइल को करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या-क्या निकलता है और बताते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट सेक्शन को हम यहाँ पर अनबॉक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट सेक्शन के अंदर तो यहाँ पर हमें मोबाइल मिल जाता है वीवो का। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर, ये यहाँ पर हमें पन्नी के अंदर रैप मिलता है। तो जल्दी से इसको अनरैप कर देते हैं हम। तो दोस्तों ये रहा हमारा वीवो का मोबाइल, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन यहाँ पर हमें मिल जाता है प्लास्टिक बैक पैनल के साथ। और यहाँ पर हमें स्क्रैचलेस यहाँ पर हमें बैक पैनल मिल जाता है और नीचे प्यारी सी वीवो की बैजिंग हमें मिल जाती है। यहाँ पर हमें सिंगल कैमरा मिलता है, वो भी बड़ा सा गोल सा, जो कि काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको महंगे मोबाइल की यहाँ पर आपको फील देता है। तो ये कुछ यहाँ पर इसका बैक पैनल यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको कुछ फ्रंट इस तरीके का दिख जाता है, बीच में यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाता है, यहाँ पर फ्रंट आपको ग्लास का मिल जाता है। यहाँ पर आपको पीछे की तरफ प्लास्टिक का बैक पैनल मिल जाता है और यहाँ साइड फ्रेम की बात करें तो ये भी आपको प्लास्टिक का मिल जाता है। मोबाइल के नीचे की तरफ देखिए तो यहाँ पर माइक्रो यूएसबी मिल जाता है, यहाँ पर चार्जिंग स्लॉट 2.0 का, और उसी के राइट में यहाँ पर हमें 3.5 एम एम का जैक मिल जाता है, मतलब कि ऑडियो जैक। उसके लेफ्ट में देखें तो यहाँ पर हमें छोटा सा माइक मिल जाता है। फ़ोन के लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो यहाँ पर हमें डुअल सिम स्लॉट मिल जाता है और इसी के अंदर हमें मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी मिल जाता है। फ़ोन के राइट में देखें तो यहाँ पर हमें पावर ऑन और ऑफ बटन मिल जाता है, उसी के ऊपर हमें वॉल्यूम अप और डाउन बटन मिल जाता है। तो मोबाइल के अंदर यहाँ पर हमें कोई फिंगरप्रिंट सेंसर हमें मिलता नहीं है, तो ये तो वीवो ने बहुत ही गलत किया है इस फ़ोन के साथ। बट यहाँ पर वीवो ने इसके अंदर हमें फेस लॉक भी दिया हुआ है। तो चलिए जल्दी से मोबाइल को मैं कर देता हूँ ऑन। और यहाँ पर ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पर हमें स्पीकर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ डिज़ाइन में चेंज करा है, पहले हर बार यहाँ पर ये नीचे देता रहा, बट इस बार यहाँ पर हमें वीवो ने ऊपर की तरफ यहाँ पर हमें स्पीकर्स दिए हैं। तो यहाँ पर हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है और हम देखते हैं बॉक्स के अंदर और हमें क्या-क्या मिल जाता है।
तो यहाँ पर हमें कुछ इसकी क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है मोबाइल की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो और ये कुछ यहाँ पर हमें ई एम आई नंबर्स यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर हमें मोबाइल के अंदर दो ही सेक्शन मिलते हैं। तो सेकंड सेक्शन में यहाँ पर हमें 10 वॉट का वीवो की तरफ़ से चार्जर मिल जाता है। तो ये रहा यहाँ पर हमारा चार्जर और ये रही यहाँ पर हमारी वाइट कलर की डेटा केबल। तो ये हमें माइक्रो यूएसबी मिलती है क्योंकि हमारा चार्जिंग स्लॉट भी ऑब्वियसली माइक्रो यूएसबी वाला है। तो ये दोनों ही यहाँ पर हमें प्लास्टिक के मिलते हैं और दोनों ही वाइट हमें वाइट कलर के यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का यहाँ पर वीवो ने यूज़ करा गया है। और लास्ट में देखें तो यहाँ पर हमें वही प्यारा सा सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है। तो यहाँ पर हमें मोबाइल के अंदर अब कोई कवर नहीं मिलता। तो पहले वीवो यहाँ पर हमें मोबाइल्स के अंदर कवर देता था, बट अब आगे से वीवो ने हमें यहाँ पर कवर देने भी बंद कर दिए गए हैं। तो धीरे धीरे वीवो भी अब यहाँ पर कवर हटा रहा है, बट यहाँ पर बस हमें यहाँ पर स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर हमें बफ चढ़ा के दे देता है। तो गाइस यहाँ पर हमारा मोबाइल हो चुका है ऑन। तो जल्दी से करते हैं मोबाइल की कुछ फीचर्स की बातें। तो गाइज़ अगर मोबाइल की वेट की बात करें तो यहाँ पर हमें 186 ग्राम तक का मोबाइल का वेट देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल होने वाला है हमारे हाथ में कैरी करते वक्त और फ़ोन पे बात करते वक्त। मोबाइल की लंबाई की बात करें तो यहाँ पर हमें 174 सेंटीमीटर की लंबाई मिल जाती है और चौड़ाई की बात करें तो 75.5 सेंटीमीटर तक की यहाँ पर हमें चौड़ाई मिल जाती है। मोबाइल की थिकनेस की बात करें तो यहाँ पर हमें 8.5 mm की यहाँ पर थिकनेस मिल जाती है। तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर आजकल हमें इतने ही पतले मोबाइल यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। तो ये काफ़ी आजकल कॉमन हो चुका है 8.5 mm। मोबाइल की डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर हमें 6.51 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले मिल जाती है और यहाँ पर हमें 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। बेजल्स की बात करें मोबाइल की तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी पतले बेजल्स हमें मिल जाते हैं। और यहाँ चिन की बात करें तो यहाँ पर हमें नॉर्मल इस बजट के अंदर इसी तरीके की यहाँ पर मोबाइल की चिन हमें मिल जाती है, जो कि आजकल हर मोबाइल के अंदर इस तरीके की चिन हमें मिल जा रही है। यहाँ पर ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर हमें 450 से लेके 600 पीपीआई मतलब निट्स तक की यहाँ पर हमें ब्राइटनेस मिल जाती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर हमें 720 ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन पिक्सल तक का यहाँ पर हमें रेजोल्यूशन मिल जाता है। ऊपर देखिए तो यहाँ पर हमें नोटिफिकेशन बार मिल जाता है, यहाँ पर कुछ हमारे फीचर्स मिल जाते हैं क्विक इनेबल या डिसेबल करने के लिए, जैसे कि यहाँ पर हॉटस्पॉट, वाईफाई, फ्लैश लाइट तो यहाँ पर हमें मिल जाते हैं। अब गाइस मोबाइल के कैमरे की बात करें तो यहाँ पर हमें 13 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा मिलता है, बट यहाँ पर डिज़ाइन हमें बहुत बड़ा मिल जाता है, जो कि वीवो ने काफ़ी अच्छा करा है इस बार। वाई जीरो वन से तो यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी यहाँ पर इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिल जाती है। तेरह मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाता है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो। और वीडियो की बात करें इस थर्टीन मेगापिक्सल से वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ पर ten eighty seven twenty F P S पे यहाँ पर आप वीडियो शूट कर सकते हो। सेल्फी कैमरे की बात करें तो यहाँ पर हमें फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो यहाँ पर आप seven twenty thirty F P S पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो गाइस अब बात करें यहाँ पर हम बैटरी की तो यहाँ पर हमें फाइव थाउजेंड एम एच की लीपो बैटरी मिल जाती है, जो कि आजकल हर मोबाइल के अंदर कॉमन हो चुकी है। और यहाँ पर अगर हम चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पर हमें दस वोट की चार्जिंग मिल जाती है, वो भी माइक्रो यूएसबी 2.0 के साथ। तो यहाँ पर चार्जिंग की बात करें तो ये भी हमें नॉर्मल मिल जाती है, बट यहाँ पर हमें चार्जिंग के अंदर थोड़ी सी उम्मीद थी कि वीवो यहाँ पर हमें चार्जिंग में स्पीड देगा, बट यहाँ पर हमें 10 वॉट की चार्जिंग ही मिल जाती है। मोबाइल के प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर हमें मीडियाटेक का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाता है और यहाँ पर अगर हम ओएस की बात करें तो एंड्रॉइड वर्जन 12 मिल जाता है फन टच यहाँ पर 12 के साथ। मोबाइल की रैम की बात करें तो यहाँ पर मेरे पास तीन जी बत्तीस जी वाला वेरियंट अवेलेबल है अभी और कलर यहाँ पर मेरे पास ऑर्किड ब्लू अभी अवेलेबल है। बट अगर यहाँ कलर की बात करें तो यहाँ पर हमें सिर्फ दो ही कलर मिलते हैं, एक ऑर्किड ब्लू और यहाँ पर कॉस्मिक ग्रे कलर। और यहाँ पर अगर हम वेरिएंट की बात करें तो दो जी बी बत्तीस जी बी और तीन जी बी बत्तीस जी बी के अंदर ये मोबाइल यहाँ पर हमें अवेलेबल हो जाता है। मोबाइल की प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको नौ हज़ार रुपये के अंदर ईजिली मार्केट के अंदर अवेलेबल हो जाता है। आप ऑफलाइन या ऑनलाइन कहीं से भी जाके परचेज कर सकते हैं। तो इस वक्त अभी फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे भी सेल चल रही है, क्या पता वहाँ पर आपको और भी सस्ते में मोबाइल मिल जाए। दोस्तों अब बात करें मोबाइल की यहाँ पर कुछ टेस्टिंग की, जो कि वीवो दावा करता है कि इन सब टेस्टों के लिए कि जैसे कि यहाँ पर ड्रॉप टेस्ट के लिए मोबाइल को बत्तीस हजार से ज्यादा बार यहाँ पर गिराया गया और मोबाइल उस सिचुएशन में सर्वाइव भी कर चुका है और 6000 से ज्यादा यहाँ पर ऑडियो जैक पे भी टेस्ट किए गए हैं। मोबाइल को माइनस ट्वेंटी से लेके फिफ्टी डिग्री सेल्सियस के अंदर भी टेस्ट किया गया है, तो वहाँ पर भी मोबाइल कुछ सर्वाइव कर जाता है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है या क्या है ये तो वीवो को ही पता होगा, बट मोबाइल का अगर आपको डिज़ाइन और यहाँ पर फीचर्स आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी और जुड़े रहे और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।